जब भी हम C programming में कोई program लिखते है तब output screen को clear करने के लिए हम clear screen CLR SCR function का use करते हैं लेकिन इस function की एक limitation ये है कि ये function सिर्फ dose box में ही run होता है अगर हम इस function का use code blocks, atom या फिर visual studio जैसे IDE में करते हैं तो हमें error मिलती है आज के इस वीडियो में हम यहीं बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप screen को clear कर सकते हैं बिना CLR SCR function को use किये So without wasting any time, let's get started सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि क्यों CLR SCR function code blocks और atom जैसे IDE में काम नहीं करता, इसका reason यह है कि CLR SCR function conio.h header file में होता है, जो कि console में input और output के लिए use होता है लेकिन आज के जो नए C compiler से वो इसको use नहीं करते हैं इसलिए जो है हमें CLR SCR function को use करते time error मिलती है चलिए अब हम ये चान लेते हैं कि इसका solution क्या है जब भी हम program के अंदर screen को clear करवाना होगा तब हम सबसे पहले एक header file को include करवा लेगे जिसका नाम में stdlib.h और इसके बाद हमें जब भी screen को clear करवाना होगा तब हमें लिखना होगा system और उसके अंदर brackets करके हमें उसके अंदर CLS लिखना होगा और अगर आप Ubuntu या फिर कोई और Linux operating system यूज़ करते हैं तो आपको CLS की जगह पर clear लिखना होगा इस line को लिखने से जो output screen होगी वो clear हो जाएगी ये line बिल्कुल वेसे ही काम करती है जैसे clear screen function जो है काम करता था तो चलिए अब ये भी जान लेते है कि कैसे जो है इस function को लिखने से screen clear हो गई हम जब भी code blocks या फिर atom जैसे id से code लिखते है तब output screen जो है वो command prompt पर दिखाता है और command prompt की screen को हम clear करने के लिए cls command अगर हम windows operating system यूज़ कर रहे है या फिर clear command अगर हम linux operating system यूज़ कर रहे है तो हमें ये command screen को clear करने के लिए देते है इस तरीके से हम clear screen function को use किये बिना screen को clear कर सकते है और आपको वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे comments करके बताईए और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe का बटन दबा दीचे मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए good bye